और सीधे रुख करेंगे केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah, विज्ञान भवन में कार्यक्रम को संबोधित कर रहे हैं।
लिए I4C जैसे प्लेटफॉर्म्स इसमें बहुत बड़ा योगदान कर सकते हैं। आज ये I4C को अपना ध्येय वाक्य और उनके उद्घोष पत्र को भी यहां एक प्रकार से इंट्रोड्यूस किया गया है। सवीर्यम करवावहे का ये जो उपनिषदों का मंत्र है, वो मंत्र एक साथ काम करने के लिए, एक साथ समान उद्देश्य के काम करने के लिए, एक रास्ते पर चलने के लिए और एक साथ सफलता प्राप्त करने के लिए प्रयत्नशील रहने के लिए इससे बड़ा कोई वाक्य हो नहीं सकता। और मैं मानता हूं कि आज का दिन I4C के लिए बहुत महत्वपूर्ण दिन है। और मेरा I4C की टीम से आग्रह भी रहेगा कि हर स्थापना दिन पर आप इसी तरह से सभी स्टेक होल्डर्स के साथ मिलकर जागरूकता, समन्वय और साझे प्रयास के इस अभियान को चालू रखें, क्योंकि एक ऐसा काम है जो आपके जिम्मे किया गया है जिसमें समन्वय के बगैर कुछ हो नहीं सकता। कोई एक संस्था, कोई एक इंस्टीट्यूशन साइबर स्पेस को सुरक्षित करने में सफल हो ही नहीं सकती। वो तभी हो सकता है जब अनेक प्रकार के स्टेक होल्डर इसके साथ एक ही प्लेटफॉर्म पर आकर एक ही डिजाइन के तहत एक ही रास्ते पर आगे बढ़ने का काम करें। और आज ये प्रयास जो है वो बड़ा अभिनंदनीय प्रयास है। आज ही चार प्रमुख साइबर प्लेटफॉर्म का शुभारंभ किया गया है। Cyber fraud mitigation centre Modi ji की एक परिकल्पना थी, साइबर कमांडो का शुभारंभ, समन्वय प्लेटफॉर्म का शुभारंभ और सस्पेक्ट रजिस्ट्री इसका शुभारंभ। मैं सस्पेक्ट रजिस्ट्री पर जरूर बात ज्यादा करना चाहूंगा, क्योंकि हमारे यहां इतने बड़े देश में और जबकि हमारे संविधान ने एक प्रकार से कानून और व्यवस्था को राज्य का मुद्दा माना है, तब साइबर सस्पेक्ट रजिस्ट्री हर राज्य के पास अलग-अलग साइलोज में पड़ी रहे तो इससे हमारा काम नहीं होता, क्योंकि राज्यों की तो सीमा है। अगर राज्य साइबर सस्पेक्ट रजिस्ट्री बनाएंगे तो इसकी भी सीमा अपने आप हो जाएगी, मगर साइबर अपराधियों की कोई सीमा नहीं है।
वो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी अपराध करते हैं, राष्ट्रीय स्तर पर भी करते हैं, राज्य के स्तर पर भी करते हैं। इसलिए समय की एक मांग थी कि सस्पेक्ट रजिस्ट्री बनाई जाए, राष्ट्रीय स्तर पर बनाई जाए और सभी राज्यों को इसके साथ जोड़ा जाए, एक साझा मंच ये अपराध के सामने लड़ने के लिए शुरू किया जाए। मैं मानता हूं इससे आने वाले दिनों में अपराध की रोकथाम में हमें बहुत बड़ा फायदा मिलने वाला है। मित्रों, 10 सितंबर से I4C देशव्यापी एक जन जागरूकता अभियान भी आरंभ कर रहा है। 72 से ज्यादा टीवी चैनल, 190 एफएम चैनल और कई सिनेमाघर और कई प्लेटफॉर्म्स के माध्यम से इस अभियान को हम पॉपुलर करने का प्रयास करेंगे, क्योंकि जो विक्टिम है उसको बचने का रास्ता जब तक मालूम नहीं है तब तक ये अभियान सफल ही नहीं हो सकता। 1930 का नंबर जितना पॉपुलर करेंगे, I4C के सारे प्लेटफॉर्म्स को जितना हम पॉपुलर करेंगे, उतना ही इसकी उपयोगिता बढ़ेगी, इतना ही ये अपराधों को रोकने में हमें सफलता मिलेगी। और मैं आज इस मौके पर सभी राज्य सरकारों को भी अपील करना चाहता हूं कि अभियान के साथ सभी राज्य सरकारें भी अपने आप को जोड़ें, अभियान को गति दें और गांव-गांव, शहर-शहर तक जागरूकता फैलाने में ये अभियान को सफल बनाएं। आज साइबर फ्रॉड मिटिगेशन सेंटर का भी उद्घाटन हुआ है। Bank, financial institutions, telecom, telecom company, internet service provider और पुलिस एजेंसी, ये सबको एक प्लेटफॉर्म पर लेकर ये सीएफएमसी का जो विचार रखा गया है, मुझे लगता है ये आने वाले दिनों में बहुत प्रमुख प्लेटफॉर्म साइबर साइबर अपराध की रोकथाम के लिए बनेगा। परंतु मैं I4C को इतना भी कहना चाहता हूं कि ये जो अलग-अलग डेटा आता है और साइबर फ्रॉड मिटिगेशन सेंटर को एक और काम भी देना चाहिए, एआई का उपयोग कर कर इसके अंदर से एमओ को आइडेंटिफाई कर कर इसकी रोकथाम के नए तरीके भी हम करें। जैसा आगे बताया, साइबर कमांडो परियोजना का शुभारंभ हुआ है। पांच साल में लगभग पांच हजार साइबर कमांडोज तैयार करने का लक्ष्य रखा गया है और समन्वय प्लेटफॉर्म वो भी एक प्रकार से बहुत उपयोगी साबित होने वाला है। मैंने कई बार कहा है, एक पुराना सूत्र था नीड टू नो, इसकी जगह ड्यूटी टू शेयर ये आज के समय की मांग है और इसके लिए समन्वय प्लेटफॉर्म से ज्यादा कारगर कोई उपाय हो नहीं सकता। डेटा ड्रिवन अप्रोच के साथ समन्वय पोर्टल को हमने आगे बढ़ाया है और एक साझा डेटा कोष बनाने का ये शायद देश में सबसे पहला प्रयास है। और ये जो सस्पेक्ट रजिस्ट्री भी बनेगी वो हमारे कई सारे गुनहगारों को एक प्लेटफॉर्म पर लाने का काम करेगी। मित्रों, आज जो चार इनिशिएटिव I4C और देश भर की पुलिस ने साथ में मिलकर ये लिए हैं, मैं मानता हूं कि ये लड़ाई को और पुख्ता और मजबूत और आगे आने वाले दिनों में इसको सफल बनाने में बड़ा योगदान करेंगे। हम थोड़ा पीछे मुड़कर देखें तो इंटरनेट उपभोक्ताओं की संख्या 31 मार्च 2014 को देश में 25 करोड़ थी और आज 31 मार्च 2024 को 95 करोड़ है। और जैसे डाउनलोड स्पीड बढ़ी है, कॉस्ट कम हुई है, इसके कारण डेटा की खपत में भी बहुत बड़ा बढ़ोतरी हुई। पहले औसत पॉइंट छब्बीस जीबी था, आज बीस पॉइंट सत्ताईस जीबी, लगभग 78 गुना बढ़ोतरी हुई है। और कई सारे डिजिटल India हमारा जो इनिशिएटिव है, इसके कारण देश में कई सारी सर्विसेज ऑनलाइन हुई है। 35 करोड़ जनधन खाते, 36 करोड़ रुपए डेबिट कार्ड, 2024 में एक यूपीआई के ट्रांजैक्शन को ही ले ले तो बीस लाख चौसठ हजार करोड़ के रकम का लेन देन हमने डिजिटली किया है और 46% विश्व का डिजिटल ट्रांजैक्शन का वॉल्यूम आज भारत में हो रहा है। मैं ये इसलिए बता रहा हूं कि एक प्रकार से सिद्धि है कि दुनिया में आधे आधे डिजिटल ट्रांजैक्शन भारत में हो रहे, मगर एक प्रकार से हमारे काम का व्याप भी बताता है। जब डिजिटल अकाउंट्स बढ़ते हैं, डिजिटल ट्रांजैक्शन बढ़ते हैं, तो डिजिटल फ्रॉड की सुरक्षा की रिक्वायरमेंट भी बहुत बढ़ जाती है। हमें इसके प्रति जागरूक रहना है। न केवल डिजिटल ट्रांजैक्शन, 2014 में 600 पंचायतें नेट से जुड़ी थी, आज दो लाख तेरह हजार पंचायतें जुड़ी हैं और हमारा लक्ष्य है कि इससे नीचे भी हम इसको पहुंचाएंगे। सात लाख किलोमीटर ऑप्टिकल फाइबर केबल बिछाई गई है। ये मैं आंकड़े इस सभी लोगों को इसलिए बताना चाहता हूं कि हमारा काम कितना चुनौतीपूर्ण है, ये हमारे संज्ञान में होना चाहिए। जब डिजिटल ट्रांजैक्शन और डिजिटली डेटा का उपयोग इतना व्यापक मात्रा में बढ़ रहा है, तब साइबर फ्रॉड से इसको सुरक्षित करने की जिम्मेदारी भी हमारी बहुत बड़ी हो जाती है। साइबर अपराधियों द्वारा महत्वपूर्ण व्यक्तिगत डेटा की बिक्री, ऑनलाइन उत्पीड़न, महिला और बाल शोषण, फर्जी समाचार और टूल किट, मिस इंफॉर्मेशन कैंपेन, कई सारी चुनौतियां हमारे सामने खड़ी की हैं। और मैं अभी भी मानता हूं कि इसके उपाय के लिए आज भी हमें काफी कुछ करने की जरूरत है।